आज की तारिक में कोई अगर डिफाइन करना चाहे इंडियन एकनोमी को तो उसके लिए एक सेंटेंस काफी होगा गई भैस पानी में अब पानी से बाहर कब निकलेगा कैसे निकलेगा वह 10 साल भी लग सकते हैं बीछ साल भी लग सकते हैं और एसे इसा ही कुछ माहोल चलता रहा तो 70 साल भी लग सकते हैं और यह जो एकोनोमी की का हाल है भारत का इसका कारण कोर्णा वाइरस नहीं है बलकि Epidemic Act 1897 है अब पहले तो हम समझते हैं Epidemic Act क्या है उसके लिए हम समझना पड़ेगा Epidemic Word का मतलब क्या है महामारी Epidemic Word का मतलब समझने के लिए WHO के website पर आप देखिए इसका definition Epidemic का definition आप देख रहे है The occurrence in community और a region of cases of an illness specific health related behavior और other health related events clearly in access of normal expectancy तो यह आपने देखा Epidemic का definition मतलब कि जितनी बिमारियां normally होती है किसी एक particular वस्तू से या किसी एक कारण से उससे जादा और clearly काफी जादा बिमारियां हो तो उसे महामारी या Epidemic का नाम दिया जा सकता है अब मैं आप से पूछता हूँ Unvised हो के बताईए सोच के बताईए क्या भारत में कोई एक particular बिमारी जादा दिख रही है आपको आप बोटें केस बढ़ रहे हैं लिए मैं केस नहीं बोटा हूं मैं बिमारी पोछ रहा हूं केसे अलग है बिमारी बिमारी मतलब की इंसान बिमार पड़ गया केसे तो भारत में आज के आकड़ा जो है एक लाख पच्छी जार केसे अभी तक के हैं एक लाख पच्छी जार केसे उसके बारे में बात बात में करेंगे मैं बोलता हूं बीमारी कितने लोग बिमार पड़े हैं और कितने लोग मरे हैं how many people died right so जो number of people died that is 4000 से कम और अगर इसमें भी एक कुश्चन है कुश्चन यह है कि यह जो 4000 लोगों का जो less than 4000 डेथ बता रहे हैं इसमें क्या सारे के सारे कुर्णा वाइरस से मरे हैं number one या फिर comorbidity से मरे हैं या वाइरस की treatment से मरे हैं ये कैसे define होगा कोई भी जो positive आता है और उनकी death हो जाती है तो क्या वो जरूरी है कि कुर्णा वाइरस की वज़े से ही मरे हैं क्यों न हम यह मानें कि वो जो unapproved medicines हैं जो experimental drugs हैं जो कुर्णा वाइरस की patient को दे जा रहे हैं उनकी रिखेंगे कि exponentially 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 यह जो death का आकड़ा बढ़ता जाएगा उसका खास कारण है पिछले दिनों ICMR जो की health ministry का एक part है उसने death certificate का जो format है उसमें वो बदलाव कर दिया बदलाव यह मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि कोई अगर pneumonia से death होता है या फिर कोई breathlessness से death हो syndrome या फिर कोई cardiac injury से death होता है या body में clot पाए जाता है blood clot तो वो सारा coronavirus के खाते में आ जाएगा मतलब यह कि patient का coronavirus positive आए negative आए ना आए कोई मतलब नहीं है याद रखिए पिछले साल हर साल लगबग pneumonia से देड़ लाक लोग मरते हैं भारत में यानि कि इस साल वो देड़ लाक ल lessness मैं आपसे पूछता हूँ ऐसा कब होता है कि कोई इनसान मर रहा और को सांसों की दिक्कत नहीं हो रही हो heart की दिक्कत नहीं हो रही हो after all मरने का मतलब यह कि heart रुख जाता है और सांसे रुख जाती है तो virtually इसका मतलब यह कि भारत की धरती में अगर कोई मरेगा तो वो coronavirus स मरेगा ही नहीं मैं यह बोलना चाहरा हूँ आने वाले दिनों में जो number of death का जो आंकरा देखेंगे exponentially बढ़ने वाला है जिससे justify हो जाएगा कि हमने epidemic act लगाय था यह हमने lockdown किया था देखिए cases कितने बढ़ गए कितने death बढ़ गए जबकि वो death क्या corona death है अब आता है cases पे तब से यह test कर रहे हैं तब से FDA ने यूएस के FDA ने इसे अंडर emergency authorization में रखा है उसका मतलब यह है कि unapproved इसका सीधा मतलब है unapproved और वो मैं नहीं बोल रहा हूँ वो FDA में इसका definition लिखा है कि जो emergency authorization का मतलब ही होता है unapproved वो तब unapproved था January मेहने में कि यह test kit कैसे काम करेगा तो unapproved में रख दिया लेकिन अब यह 5 मेने हो चुक है में का महीना आ चुक है और अब तक पूरे दुनिया में लगबग 2 करोड से जादा टेस्ट हो चुके हैं यानि कि इस test kit को 2 करोड बार test use कर दिया गया है यूएस में ही 1 करोड 20 लाग बार test कर दिया गया है लेकिन अनियूल में वो आप स्क्रीन पर देखिए इसमें जो अभी भी साफ साफ लिखाया पड़िये पॉजिटिव एंड नेगेटिव प्रेडिक्टिव वैल्यूज और हाइली डिपेंडेंट और प्रेविलेंस फॉल्स पॉजिटिव टेस्ट नेगेटिव टेस्ट रिजल्ट रमोर लाइकलि वन पर देखिए यसका कोई माबदन नहीं है दूसरा देखिये पढ़िये, important point, detection of viral RNA may not indicate the presence of infectious virus or that of 2019 NCOV is the causative agent for clinical symptoms. मतलब viral RNA होने का मतलब ये नहीं कि वो virus ही है body में, ये clear कर दिया है test के और अभी भी ये status लागू है, 2 करो test होने के बाद. आगे पढ़िये, the performance of this test has not been established for monitoring treatment of 2019 NCOV infection. तो ये clear हो चुका है, जब जैसे सब पढ़ते जाएंगे कि ये test, coronavirus का actually test ही नहीं, इस test के result को हम reliably मानी नहीं सकते. अब अगर मानते भी हैं, तो इससे ये साबित होता है कि इसके body में coronavirus है. और भारत के case में जो आकड़ा आप देख रहे हैं, वो बताया जा रहा है, एक लाग पत्सीज़ार cases हैं. एक लाग पत्सीज़ार लोग बिमार हैं, ऐसा नहीं हैं, cases हैं. जितने लोगों के body में virus होगा, उसको एक आकड़ा मान लिया जाएगा. लेकिन सच बात तो यह है, Germany के sampling को देखें, Iceland के sampling को देखें, New York के sampling को देखें, कई सरे देशों ने sampling किया, उसमें ही आया कि उन देशों के on average 10 प्रतीशत से लेके 14 प्रतीशत लोगों के body में coronavirus आके जावी चुका है. तो भारत के case में अगर मैं extrapolate करूं तो यह बन जाता है करीब 14 करोड लोग, 140 करोड लोगों में से 14 करोड लोगों के body में coronavirus आके जा चुका है. यह मेरा estimate है, इसका मतलब कि भारत में जो total cases होने चाहिए है, वो है 14 करोड लोगों बिमार पड़े हैं, illness महामारी का connection cases से नहीं है. महामारी के definition यह नहीं कि कितने लोगों के body यह virus है, उतने के, तो महामारी मानी जाएगी, नहीं. इस वक्त आपके body में, मेरे body में 50,000 तरे के virus हैं, वो लेकिन उससे कि हम बिमार पड़ रहे हैं, that is more important. महामारी मतलब कि किसी virus से बिमार पड़ना, या किसी चीज की वेज़े से बिमार पड़ना, that is called महामारी, right? लेकिन virus itself होना condition काफी नहीं है, कि महामारी खोशित कर दें, तो virus तो हमारे body में 50,000 तरे कि 12 महीने महामारी लगए रहेगा, लेकिन क्या हम उससे बिमार पड़ रहे हैं, that is the most important thing, अब मैंने आपको बताया कि 2 करोर टेस्ट हो चुके हैं, उसके बाद भी यह unapproved है, मतलब यह label टेस्ट है ही नहीं, जिसको base बनाके epidemic act लगाके, जो भी कुछ आपके आसपास हो रहा है, वो तो देखी रहे हैं, तो इस coronavirus, the business of fear, यह वीडियो YouTube ने तीन दिन के अंदर delete कर दिया, Facebook में scroll करके जाएंगे, मेरे Facebook में, तो तीन February में जाएंगे, तो यह वीडियो आपको मिल जाएगा, और इस वीडियो में मैंने बताया था, इसका कारण क्या है, और वो ही अब सत्य होते वे दिख रहा है, कारण है, यह एक business model है, चाइना और US का किया हुआ एक खेल है, जिसमें सिर्फ economic benefit के लिए किया गया है, चाइना का economic benefit तो जग जाहिर है, हमने क्या किया भारत ने, अपने सारे खाने तो बंद कर दिये, तो अब सारी चीज हम चाइना से import कर रहे हैं, चाए वो thermometer हो, चाए वो testing kit हो, और वो भी जितना उसका worth है, उससे 5-7 गुना, जादा दाम पे घडिया माल import कर रहे हैं, तो चाइना को कितना economically benefit हुआ, यह आपको explain करने की ज़रूत नहीं है, अब बचा सवाल सिर्फ US का, अगर आपको US के benefit या economic benefit के बारे में जानने की उस सुकता है, तो आप screen पे दिये वे link में जाइए, और जाके Forbes magazine में दो दिन पहले ही report आई है, वो देख कि आप चकरा जाएंगे, शौक हो जाएंगे, कि US को कितना जादा फाइदा हो गया है, उनको economic benefit कितनी जादा हुई है, पिछले तीन महीने के अंदर, यह कोरना के दोर में, आप बोलेंगे US में तो cases बढ़ के लिए कि वहाँ पे कोई मौते होंगी, तो कुरोना, डॉक्टर को बताया गया, वहाँ के डॉक्टरों को कि अगर कोई भी death होती है, US के धती में, तो डॉक्टर बिना कुरोना के test कराए भी, उसको चाहे तो कुरोना death बता सकता है, अगर test के दौरान, अगर मरने से पहले कोई symptoms हो, symptoms कौन से हो, मैंने आपको अलड़ी बता दिया, pneumonia के symptoms हो, या cardiac injury हो, इस तरह के चीज़े हो, तो डॉक्टर कमन करेगा, तो कुरोना लिख देगा, या लिखना चाहिए, ऐसा वहाँ पे insist किया गया for the doctors, तो मतलब यह कि वहाँ पे जब cases बढ़ते वे, death मर्द बढ़ तो actually वह कोरोना से मरेगा, ऐसा हम मान लेते हैं, और उसके लिए कोई RT-PCI test करना है, ऐसा जरूरी नहीं है, ये भी लिख दिया गया है, कि बिना test के, डॉक्टर अपनी आँखों से देखेगा, और तुक्का मार के लिख देगा, कोरोना से मर गया, या नहीं लिखेगा, तो लिखना ही पड़ेगा, because जब भी कोई इनसान मरता है, तो अक्सर breathlessness होती है, अक्सर cardiac problem होती है, अक्सर body में clot आ जाता है, यही सारे basic कारण होते हैं, right, cancer में तो clotting से ही मरते हैं, तो आप जो death के आखरे देख रहे हैं, US के, death के आखरे देख रहे हैं, इंडिया के, जो आने वाले टाइम में exponentially बढ़ने वाले हैं, so that will be a misleading thing to justify कि हमने जो सारा कुछ किया है, या किया था, या कर रहे हैं, ये बहुत ही अच्छा कर रहे हैं, तो ये सारी बाते आपको समझना होगा, ताकि हम अब सोचें, दिमाग लगाएं कि वो भैंस को पानी से कैसे निकालें, मैं Dr Vishwarupra Chaudhary, all the best, thank you, Jain.